Guys OnePlus Nord 2 के बारे में बहुत सारी चीजें बाहर आई हैं। सैमसंग का एक फोन आने वाला है सस्ते प्राइस में स्नैपड्रैगन 778G के साथ में, और भी बहुत सारी एक्साइटिंग सी Tech News आज के इस इस एपिसोड में। So hey what's up guys, my name is Zaheer and you are watching episode number 165 of TTS Tech News. So let's begin. So guys, हम लोग अपनी Tech News स्टार्ट करते हैं Other कैटेगरी से। तो Other कैटेगरी की सबसे पहली न्यूज़ तो भाई फौजी की तरफ से आ रही है। जो फौजी गेम आया था उसमें टीम डेथ मैच आ चुका है, तो अगर आपको डेथ मैच वाला खेलना है तो आप एक बार ट्राई कर लो और मेरे को डेफिनेटली बताना कैसा लगा। उसके बाद अगर बात करूँ तो भाई 5G के बारे में बहुत सारी बातें आ रही हैं। सबसे पहली बात ये सुनने में आ रही है कि भाई यही साल के अंदर 5G की बीटा टेस्टिंग चालू हो जाएगी। बहुत सारे लोगों को 5G चलाने मिलेगा। ऑलरेडी कहीं कहीं चालू हो गई है, बहुत सारे लोग चला चला के अभी वीडियो वगैरह आया, अभी एक्चुअल में चालू होने वाली है ये साल के एंड एंड तक, और 15 अगस्त 2022 के बाद से कमर्शियली अवेलेबल हो जाएगा। That's really nice. देखते भाई क्या होता है, पहले 4G तो सही हुए इंडिया में, बाद में देखा जाएगा। बाकी उसके बाद अगर बात करूँ स्नैपड्रैगन प्रोसेसर्स की, तो स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट था, उसका प्लस वाला वेरिएंट स्नैपड्रैगन ने बेसिकली क्वालकॉम ने अनाउंस कर दिया है। जो प्लस वाला वेरिएंट है ज़्यादा कुछ है नहीं इसमें, जो बड़ा वाला सबसे पावरफुल कोर था उसका जो स्पीड है उसको बढ़ा के थ्री गीगाहर्ट्ज़ तक कर दिया है। कुछ खास है नहीं, ऑलरेडी ओवर हीट होता था, अभी पता नहीं क्या होएगा, फट पड़ जाए, बम वम बन जाए, पता नहीं कुछ भी हो सकता है भाई। बट उसके बाद अगर बात करूँ तो भाई जो स्नैपड्रैगन 895 होने वाला है उसका अपग्रेडेड वर्जन वो 4 नैनोमीटर का प्रोसेसर होने वाला है और शायद से वो सैमसंग बनाएगा। Let's see भाई। बाकी उसके बाद अगर बात करूँ तो भाई जो बैटल ग्राउंड मोबाइल इंडिया है उसमें थोड़ा सा लोगों को दिक्कत लग रहा है, लाइक बहुत सारे लोगों को ना उसमें चाइनीज टेक्स्ट दिखाई दे रहा है कहीं कहीं पे, जहाँ पे गन वगैरह वगैरह है, तो थोड़ा सा मतलब अभी बेसिकली अर्ली एक्सेस है तो बहुत सारी चीज़ें उन लोग फाइंड आउट कर रहे हैं, उसको फिक्स कर रहे हैं, इसके लिए उन लोगों ने लॉन्च नहीं किए। तो अच्छा है भाई अर्ली एक्सेस में दे दिए ताकि बाद में धीरे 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 सारी सारी चीज़ें फिक्स करके उसके बाद ही लॉन्च करें तो ज़्यादा बेटर है, नहीं तो भाई सीधा कट जाएगा, ऐसा समझ के रखो। बाकी उसके बाद अगर आगे बढ़ूँ भाई एक लिस्ट आई है एप्पल की तरफ से, तो एप्पल का जो आईफोन 12 सीरीज़ आया था, ये जो फ़ोन है इसके पीछे ना मैग्नेट लगा हुआ है, बहुत अच्छा गोल सा मैगसेफ, और कुछ लोगों को हार्ट कंडीशन की वजह से ना पेस मेकर करके एक डिवाइस आता है, उसको अपने हार्ट के पास रखना पड़ता है, लगाना पड़ता है बेसिकली। तो वो चीज़ है ना, वो मैग्नेट वो पेस मेकर को काम करने में कुछ इफेक्ट दे रहा था, कुछ दिक्कत दे रहा था, किसी किसी का बंद हो जा रहा था, तो ऐसा वो मैग्नेट की वजह से। तो बेसिकली अभी एप्पल ने बोल दिया है, पूरा लिस्ट दिया है भाई, एप्पल वॉच हो गया है, एयरपॉड्स हो गए और बहुत सारी चीज़ें जिसमें भी जिसमें मैग्नेट है वो सारी चीज़ों को अपने हाथ पेस मेकर से दूर रखो, और इवन आई मैक वगैरह और मैकबुक वगैरह भी उस लिस्ट में। सो या बाकी यही थी Other कैटेगरी की news. By the way TTS का मतलब ट्यूसडे थर्सडे एंड सैटरडे में बहुत ही छोटे मैनर में आप लोगों को Tech News होता है। तो भाई अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चुपचाप सब्सक्राइब कर दो यार, बहुत अच्छी क्वालिटी की Tech News वगैरह और बहुत तगड़ी क्वालिटी की वीडियो आपको मिलते रहती हैं। बाकी हम स्मार्टफोन की तरफ बढ़ते हैं, तो स्मार्टफोन में सबसे पहले हम बात करेंगे OnePlus Nord 2 के बारे में। बट भाई Nord 2 के बारे में बताने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं, अभी ये जो OnePlus Nord CE है और ये जो iQOO Z3 है, ये दोनों का मैंने स्पीड टेस्ट कंपैरिजन किया भाई, बहुत तगड़ा रिजल्ट आया। और I don't know भाई किसी को नोटिफिकेशन गया या नहीं गया, इसका वीडियो डेफिनेटली जाके देखो, इधर I card में लिंक दे रहा हूँ, वो वीडियो देखना ज़रूर भाई, बहुत तगड़ी वीडियो है और बहुत सारी चीज़ें आपको इन दोनों फ़ोन के बारे में पता चलेगी। अब हम बात करते हैं भाई अपने OnePlus Nord 2 के बारे में। अब इसके बारे में पहले तो पूरा पूरा लीक आ गया, लाइक पूरा डिज़ाइन वगैरह बाहर आ गया और काफ़ी ज़्यादा हद तक कि ये वन प्लस नाइन are जैसा दिख रहा है, तो मेरे को काफ़ी ज़्यादा तगड़ा दिखा टू बी ऑनेस्ट भाई। अगर ये वन प्लस नाइन आर जैसा बन के आएगा, मेटल बॉडी में आएगा, हाईली डाउट that कि मेटल बॉडी में आएगा, बट अगर मेटल बॉडी में आता तो भाई बहुत तगड़ा होएगा। और इसके अंदर हमको डायमेंसिटी 1200 देखने को मिलेगा, ये तो बात फिक्स है भाई, डायमेंसिटी 1200 आएगा। उसके बाद अगर बात करूँ डिस्प्ले की तो भाई देखो 6.43 या 6.5 इंच के आसपास की डिस्प्ले हो सकती है। 90 हर्ट्ज की मोस्ट प्रोबेबली चांसेस है, लेकिन 120 हर्ट्ज अगर देगा तो भाई वो थोड़ा सा दिक्कत देगा आ, उसके जो आगे वाले फ़ोन्स हैं उनके लिए। शायद से 120 हर्ट्ज ना देवे, but I think so 120 hertz देना चाहिए। और 65 वॉट का चार्जर मिलने वाला है, 64 मेगापिक्सल का मेन कैमरा देखने को मिलेगा। Will see भाई, लगभग लगभग तीस हज़ार के आसपास मिलेगा। अब थोड़ा दिन रुको भाई, एक डेढ़ महीने के अंदर ही मोस्ट प्रोबेबली ये OnePlus Nord 2 हमको देखने को मिल जाएगा इंडिया में। So yeah I am really really excited for that phone. बाकी हम आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हुए मैं बता दूं आईफोन 13 के बारे में। I mean ना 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 ना, आईफोन 13 नहीं आने वाला, iPhone 12s आएगा। देखो इतनी बड़ी कंपनी है एप्पल वाली, कहीं कहीं ना आईफोन 13 जो 13 वर्ड है, 13 नंबर, ये बहुत लोगों के लिए बहुत अनलकी होता है, ऐसा माना जाता है। तो शायद से एप्पल भी आईफोन 13 को स्किप करे, I am not sure भाई, ऐसा हो भी सकता है क्योंकि बहुत सारे लोगों का जो मेजॉरिटी है उसके थ्रू जाना पड़ता है एप्पल को भी। बट यार कुछ भी हो सकता है। बट अगर ऐसा हुआ तो बेसिकली iPhone 12s आएगा, उसके बाद सीधा आईफोन 14, पता नहीं भाई। बट iPhone 12s आ रहा है ये तो कंफर्म हो रहा है, बट let's see. उसके बाद अगर बात करूँ तो भाई S22 Ultra की कुछ इमेजेस आई हैं, क्या ही तगड़ा डिस्प्ले दिख रहा है भाई, लगभग लगभग फ्लैट डिस्प्ले लेकिन एकदम एज टू एज है, बहुत तगड़ा डिस्प्ले दिख रहा है। और पीछे का जो कैमरा है वो तो कुछ ज़्यादा ही बड़ा दिख रहा है। ऑलरेडी वैसे भी सैमसंग की एस सीरीज जो होती है उनका कैमरा बहुत ज़्यादा तगड़े होते हैं। इस बार लगता है भाई कुछ ज़्यादा ही लंबा जंप लेगा, बहुत बड़ा है, 1 इंच का सेंसर वगैरह डालेगा शायद से सैमसंग, हो भी सकता है भाई, थोड़ा सा वेट करो। बाकी उसके बाद अगर बात करो तो भाई रेडमी की 10 सीरीज बहुत जल्द इंडिया में लॉन्च होने वाली है, सो उसके बारे में सब टीज वगैरह कर रहे हैं, देखते थोड़ा सा रुको। बाकी भाई अब मैं बात करता हूँ सैमसंग गैलेक्सी M52 5G के बारे में। ऐसा सुनने में आ रहा है, सुनो हाँ ध्यान से, ऐसा सुनने में आ रहा है इसके अंदर हमको स्नैपड्रैगन 778G प्रोसेसर देखने को मिलेगा। And that is literally crazy भाई। अगर ये प्रोसेसर के साथ में ये फोन मेरे को नहीं लगता 25 के नीचे होगा, लेकिन अगर 25,000 में भी इन लोगों ने लॉन्च किए तो भाई लिटरली कमाल कर देगा, क्योंकि भाई ये प्रोसेसर बहुत ज्यादा दमदार है, लाइक सीरियसली बहुत ज्यादा दमदार प्रोसेसर है। देखते हैं भाई कब लॉन्च करता है और क्या प्रोसेसर के साथ में लॉन्च करता है। I am really really like seriously मेरे को बहुत ज़्यादा होप है इस चीज़ से, अगर इन लोगों ने लॉन्च किया ये प्रोसेसर के साथ में तो मज़ा आ जाएगा। बाकी उसके बाद अगर बात करूँ तो भाई जो इन्फिनिक्स का बीच में कॉन्सेप्ट फ़ोन यहाँ वहाँ आ रहा था, तो उन लोगों ने एक्चुअल में कॉन्सेप्ट फ़ोन रिलीज़ किया है। इवन अनबॉक्स थेरेपी ने पूरी उसकी अनबॉक्सिंग वगैरह दे दी है, तगड़ा दिख रहा है भाई। जैसे आप लोग देख रहे हो 160 वाट की चार्जिंग है, और फिर उसके बाद उसमें जी नाइन्टी फाइव प्रोसेसर है, खास ही है स्पेशली वन इन्फिनिक्स के लिए बहुत ज़्यादा तगड़ी चीज़ है।
सो, या यही थी मेन मेन स्मार्टफोन की न्यूज़ अब हम लोग सीधा Gadgets की तरफ बढ़े तो भाई ज़्यादा न्यूज़ तो है नहीं, लेकिन जो भी है बहुत तगड़ी तगड़ी है। सैमसंग का इवेंट चल रहा है, उसमें सैमसंग ने अनाउंस किया। अभी जैसे ये मेरे पास ये घड़ी है सैमसंग की, तो सैमसंग की जो फ्यूचर वाली घड़ियाँ होंगी उसके अंदर ये वाला ओएस नहीं होगा। बाय the way ये जो है ये टाइजन ओएस पे चल रहा है सैमसंग का। अब ना सैमसंग वन यूआई पे शिफ्ट कर रहा है, वो भी वॉचेस के लिए। जैसे एप्पल का खुद का वॉच ओएस रहता है वैसा वन यूआई वॉचेस के लिए आएगा, तो काफ़ी ज़्यादा तगड़ा इंटीग्रेशन होने वाला है सैमसंग फोन्स के साथ में सैमसंग की वॉचेस का। That's really good for Samsung, but let's see guys क्या करता है सैमसंग वाला। उसके बाद अगर बात करूँ तो एप्पल वाला जो आईपैड होने वाला है फ्यूचर का, उसकी साइज और बड़ी करने वाला है। आई मीन जो 12.9 इंच का डिस्प्ले वाला आईपैड है वो ऑलरेडी बहुत ज़्यादा बड़ा है, हाथ में तो पकड़ने नहीं जमता, लेकिन उसको और बड़ा करना चाह रहा है। तो बेसिकली कुछ टाइम में ऐसा है कि आपको टैबलेट खाली ले लो एक, उससे आपका सारा काम हो जाएगा, सारी कंप्यूटिंग उसके अंदर आ जाएगी। आपको ना कंप्यूटर खरीदने की ज़रूरत है ना आपको लैपटॉप खरीदने की ज़रूरत है, सब कुछ आपके टैबलेट से हो जाएगा। तो हो सकता है भाई यही मोस्ट प्रोबेबली फ्यूचर है, लेट्स सी. बाकी उसके बाद अगर बात करूँ तो भाई Jio की तरफ से एक न्यूज़ आ रही है, ऐसा सुनने में आ रहा है भाई Jio Console पे काम कर रहा है, Jio की तरफ से Console निकलने वाला है। बताओ बताओ क्या ज़माना आ गया। बट लेट्स सी गाइस क्या होता है। और उसके बाद अगर बात करूँ तो TWS जो थे नथिंग के, वो भाई 27 जुलाई को मोस्ट प्रोबेबली अनाउंस होंगे। सो या यही थी सारी Gadgets की न्यूज़। अब हम लोग पीसी वर्ल्ड में बढ़े, ज़्यादा न्यूज़ तो है नहीं, थोड़ी बहुत न्यूज़ है, बताता हूँ मैं आप लोगों को। सबसे पहले तो विंडोज़ 11 जो है उसका प्रीव्यू काइंड ऑफ जो है बीटा प्रीव्यू वो ऑलरेडी आ चुका है। तो अगर आप बीटा टेस्टर हो विंडोज़ के लिए, माइक्रोसॉफ्ट के लिए, तो आप ट्राई कर सकते हो विंडोज़ 11 बिना मालवेयर डाउनलोड किए, क्योंकि भाई बहुत ज़्यादा इश्यूज हो रहे, लोगों के चैनल वगैरह हैक हो रहे। एक मेरा दोस्त है शाहनवाज करके, उसका तो पूरा चैनल ही, जितना चैनल था सब हैक हो गया एक ही दिन में। तो भाई बहुत दिक्कत वाली बात है भाई ये तो। और बाकी उसके बाद अगर बात करूँ हैकिंग की, क्रिप्टो जैकिंग करके एक चल रहा है भाई, गेम्स वगैरह फ्री के जो रहते हैं उसके अंदर डेवलपर लोग ना क्रिप्टो का एक छोटा सा वो डाल के दे रहे, कोड डाल के दे रहे। दैट मीन्स अगर आप जब गेम खेलोगे ना तो आपको जो हार्डवेयर है वो थोड़ा सा अपना हार्डवेयर का पावर क्रिप्टो माइनिंग करने के लिए लगाएगा और उसका जो हैश है वो उसके पास चला जाएगा डेवलपर के पास। तो डेवलपर पैसा कमाएगा, बेसिकली क्रिप्टो करेंसीज कमाएगा। सही है भाई, दिमाग लगा रहे, लेकिन भाई गलत है, सिंपल सी बात है, गलत है ये बात। बट या यही थी सारी आज की न्यूज़। आई होप आपको पसंद आएगी भाई, पसंद आई है तो भाई like, share and subscribe. Thank you so much for watching this video guys, bye.